इस वीडियो के अंत तक आप जानेंगे इस पाठ से संबंधित संपूर्ण जानकारी। नमस्कार सभी को, hindi_Kalakendra में आपका स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो पहले इसको सब्सक्राइब करें व बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं हमारी हिंदी की पुस्तक का पाठ 18, जिसका शीर्षक है चुनौती हिमालय की। चुनौती का अर्थ है ललकारना, पुकारना और हिमालय पहाड़ है। यहाँ पर एक पहाड़ी यात्रा का वर्णन किया गया है। ये देखो बच्चों, हिमालय की चोटियां जो बर्फ से ढकी रहती हैं, जो दिखने में इतनी खूबसूरत हैं कि किसी का भी मन ये मोह लेती हैं और इन पर चढ़ने के लिए हर किसी का मन करता है। लेकिन इनको पार करने के लिए बहुत ही साहस व मेहनत की जरूरत है। ये रही हिमालय की रेंज, हिमालय पर्वतमालाएं। इंडिया में आप जहाँ भी रहते हो, यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये आपसे कितनी दूर है। लोग श्रीनगर आकर लद्दाख, कश्मीर व अमरनाथ यात्रा पर जाते हैं। एक बार हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने अमरनाथ की गुफा तक जाने के लिए मन बनाया, तो उनकी ये पहाड़ी यात्रा कैसी रही, ये जानने के लिए शुरू करते हैं आज का ये पाठ। जोजिला पास से आगे चलकर जवाहरलाल मातायन पहुंचे तो वहां के नवयुवक कुली ने बताया। नवयुवक यानी नौजवान कुली जो सामान ढोने का काम करता है, हमारी सहायता करता है। साहब, सामने उस बर्फ से ढके पहाड़ के पीछे अमरनाथ की गुफा है। तो उस कुली ने बताया, किसको बताया? जवाहरलाल नेहरू जी को, कि साहब उस बर्फ से ढके पहाड़ के पीछे अमरनाथ की गुफा है, लेकिन साहब रास्ता बहुत टेढ़ा है। किशन ने कुली की बात काटी, बहुत चढ़ाई है और साहब दूर भी है। तो पहले से ही किशन बता रहा है कि वहां पर चढ़ाई भी बहुत है, पहाड़ पर चढ़ना भी है और दूरी भी है। कितनी दूर? जवाहरलाल ने पूछा। 8 मील साहब, कुली ने जल्दी से उत्तर दिया। बस तब तो जरूर चलेंगे। जवाहरलाल ने अपने चचेरे भाई की ओर प्रश्न सूचक दृष्टि डाली। प्रश्न सूचक दृष्टि सवाल पूछने वाले अंदाज में पूछा कि चलें क्या?
दोनों कश्मीर घूमने निकले थे और जोजिला पास से होकर लद्दाखी इलाके की ओर चले आए थे। अब अमरनाथ जाने में क्या आपत्ति हो सकती थी? आपत्ति यानी क्या दिक्कत हो सकती थी? फिर जवाहरलाल रास्ते की मुश्किलों के बारे में सुनकर सफर के लिए और भी उत्सुक हो गए। उत्सुक का अर्थ है अत्यधिक इच्छुक। जब रास्ते के सफर के बारे में बताया कि वहां पर बहुत सारी मुश्किलें आती हैं तो वो सुनकर उनका मन और भी उनको पार करने के लिए किया। कौन कौन चलेगा हमारे साथ? जवाहरलाल ने जानना चाहा। तुरंत किशन बोला, साहब मैं चलूंगा, भेड़े चराने मेरी बेटी चली जाएगी। तो किशन कौन था? वो एक गडरिया था जो अपनी भेड़ों को चराता था। तो ये काम उसने अपनी बेटी को सौंप दिया, भेड़ चराने वाला, और खुद इनके साथ जाने को तैयार हो गया। अगले दिन सुबह तड़के तैयार होकर, सुबह तड़के यानी बहुत जल्दी चार बजे के करीब, जवाहरलाल बाहर आ गए। आकाश में रात्रि की कालिमा पर प्रातः की लालिमा फैलती जा रही थी। यहाँ पर ये क्यों कहा गया है रात्रि की कालिमा पर प्रातः की लालिमा फैलती जा रही थी? क्योंकि आपने कभी नोटिस किया होगा कि सुबह चार पाँच बजे के करीब रात का अंधेरा धीरे धीरे कम होने लगता है और सुबह जब दिन निकलने वाला होता है उसकी लालिमा धीरे धीरे फैलने लगती है। तिब्बती पठार का दृश्य निराला था। तिब्बती पठार, पठार किसे कहते हैं? दूर तक फैली हुई चौरस और ऊंची जमीन। जैसे जो नुकीला होगा वो तो पहाड़ी, और यहाँ पर चौरस जमीन हो तो वो क्या कहलाएगा? पठार। तो तिब्बती पठार का दृश्य निराला था। कैसा दृश्य था? दूर दूर तक वनस्पति रहित, वनस्पति रहित जमीन से उगने वाले पेड़ पौधे, उनके रहित का अर्थ है बिना, तो उनके बिना उजाड़ चट्टानी इलाका दिखाई दे रहा था। उजाड़ जहां पर पेड़ पौधे नहीं होते, उजड़ी हुई और चट्टानी इलाका था, सिर्फ चट्टानें दिखाई दे रही थी। और उन चट्टानों पर क्या था? उदास फीके बर्फ से ढके चट्टानी पहाड़ सुबह की पहली किरणों का स्पर्श पाकर ताज की भांति चमक उठे। जो चट्टानी इलाका था वो कैसा दिखाई दे रहा था? उदास और फीका, जैसे कोई इंसान दुख में उदास हो या किसी चीज का स्वाद नहीं आए, फीका हो, कुछ ऐसी ही बर्फ से ढकी चट्टानी पहाड़। क्योंकि उन पर ये उदास और फीके क्यों बताया गया है? क्योंकि उन पर वनस्पति बिल्कुल नहीं थी, पेड़ पौधे बिल्कुल नहीं थे, तो उनकी वजह से वो उदास और फीके दिखाई दे रहे थे। ऐसे चट्टानी पहाड़ जैसे ही सुबह की पहली किरण का स्पर्श यानी उनका छूना हुआ, वैसे ही ताज की भांति चमक उठे। जैसे ताज चमक उठता है वैसे ही वो उनके ऊपरी सिरे भी चमक उठे। दूर से छोटे छोटे ग्लेशियर ऐसे लगते, दूर से छोटे छोटे ग्लेशियर जो बर्फ से ढकी हुई चोटियां ऐसे लगते मानो स्वागत करने के लिए पास सरकते आ रहे हों, जैसे हमारे सामने आ रहे हो हमारा वेलकम करने के लिए। सर्द हवा के झोंके, झोंके यानी जो हवा बहुत तेज चलती है तो कई बार वो अचानक बहुत तेज गति से आती है, तो वेग पूर्वक चलने वाली हवा, तो सर्द हवा के झोंके हड्डियों तक ठंडक पहुंचा रहे थे। आप लोगों ने महसूस किया होगा कि सर्दियों में जब बहुत तेज हवा का झोंका आता है तो अंदर हड्डियों तक ठंडक लगती है, है ना? तो वैसा ही हो रहा था। जवाहर ने हथेलियां आपस में रगड़कर गर्म की। ठंड के दिनों में आप करते हो ना ऐसे, हथेलियों को दोनों तरफ आपस में रगड़कर गर्म करने की कोशिश करते हो जब बहुत तेज ठंड हो। और कमर में रस्सी लपेटकर चलने को तैयार हो गए। कमर में रस्सी क्यों लपेटी? क्योंकि वो जो पहाड़ी रास्ता था उस पर चलने के लिए रस्सी की जरूरत थी। हिमालय की दुर्गम पर्वतमाला, दुर्गम जहां पहुंचना कठिन हो, ऐसी पर्वतमाला मुंह उठाए चुनौती दे रही थी। चुनौती देने का अर्थ है कि किसी को ललकारना, तो वो अपनी तरफ आकर्षित कर रही थी। जवाहर इस चुनौती को कैसे न स्वीकार करते। भाई किशन और कुली सभी रस्सी के साथ जुड़े थे। तीनों ने रस्सी को एक दूसरे के साथ बांध लिया। किशन गडरिया अब गाइड बन गया। किशन गडरिया क्या करता था, अपनी भेड़ बकरी पालता था ना, तो भेड़ बकरी पालने वाला व्यक्ति क्या कहलाता है, गडरिया। वो अब इन सब का गाइड बन गया था। बस आठ मील ही तो पार करने हैं। जोश में आकर जवाहरलाल चढ़ाई चढ़ने लगे। यूं आठ मील की दूरी कोई बहुत बड़ी नहीं होती, लेकिन इन पहाड़ी रास्तों पर आठ कदम चलना दूभर हो गया। दूभर का अर्थ है कि कठिन या बहुत ही मुश्किल हो गया। तो ऐसे आठ मील की दूरी कोई ज्यादा नहीं होती, लेकिन पहाड़ी रास्तों पर आठ कदम चलना भी बहुत मुश्किल लग रहा था। एक एक डग भरने में कठिनाई हो रही थी। डग का अर्थ है कि कदम, तो एक एक कदम चलने में ही कठिनाई हो रही थी। रास्ता बहुत ही वीरान था। वीरान का अर्थ है कि उजड़ा हुआ, जनहीन, जहाँ पर कोई लोग नहीं थे, सुना था। पेड़ पौधों की हरियाली के अभाव में, अभाव यानी उनकी कमी से एक अजीब खालीपन सा महसूस हो रहा था, क्योंकि उन बर्फीली पहाड़ियों पर पेड़ पौधे तो बिल्कुल थे ही नहीं, तो उनके बिना एक अजीब खालीपन सा महसूस हो रहा था। कहीं एक फूल दिख जाता तो आंखों को ठंडक मिल जाती।
दिख रही थी सिर्फ पथरीली चट्टानें और सफेद बर्फ। फिर भी इस गहरे सन्नाटे में बहुत सुकून था। सुकून का अर्थ है आराम या शांति। तो इतना सब होने के बाद भी इस सन्नाटे में बहुत शांति थी। एक ओर सूसू करती बर्फीली हवा बदन को काटती तो दूसरी ओर ताजगी और स्फूर्ति भी देती। तो सामने से जो सूसू करती हुई बर्फीली हवा चल रही थी वो बदन यानी उनके शरीर को काट रही थी, तंग कर रही थी, और दूसरी ओर उस ठंडी हवा से उनको फ्रेशनेस और स्फूर्ति भी मिल रही थी, थोड़े एक्टिव भी होते जा रहे थे। जवाहरलाल बढ़ते जा रहे थे। ज्यों-ज्यों ऊपर चढ़ते त्यों-त्यों सांस लेने में दिक्कत होने लगी। सांस लेने में दिक्कत क्यों हुई? क्योंकि जैसे-जैसे हम ऊंचाई पर चढ़ते हैं वहां पर ऑक्सीजन का लेवल कम होता जाता है, इसलिए उन लोगों को सांस लेने में दिक्कत होने लगी। एक कुली की नाक से खून बहने लगा। जैसे जैसे हम ऊंचाई पर चढ़ेंगे वहां पर दबाव भी ज्यादा महसूस होगा, तो एक कुली की नाक से खून बहने लगा। जल्दी से जवाहरलाल ने उसका उपचार किया, यानी उसका इलाज किया। खुद उन्हें भी कनपटी की नसों में तनाव महसूस हो रहा था। कनपटी कान के पीछे के भाग में जो नस थी उनमें जवाहरलाल को भी तनाव महसूस हो रहा था। लगता था जैसे दिमाग में खून चढ़ाया हो। फिर भी जवाहरलाल ने आगे बढ़ने का इरादा नहीं बदला। इतनी परेशानी हुई फिर भी उन्होंने आगे बढ़ने का इरादा नहीं बदला, क्योंकि वो तो ठान कर आए थे कि आज ऊपर चढ़ना ही है। थोड़ी देर में बर्फ पड़ने लगी, फिसलन बढ़ गई। जब बर्फ गिरी तो उससे फिसलन बढ़ गई, चलना भी कठिन हो गया। एक तरफ थकान, ऊपर से सीधी चढ़ाई, बिना किसी सहारे के एकदम सीधा ऊपर चढ़ना था। तभी सामने एक बर्फीला मैदान नजर आया, चारों ओर हिम शिखरों से घिरा। हिम यानी बर्फ और शिखरों से चोटी, तो चारों तरफ बर्फ से घिरी हुई चोटियों वाला वह मैदान देवताओं के मुकुट के समान लग रहा था। जैसे देवताओं के सिर के ऊपर ताज होता है, मुकुट होता है, वैसे ही बर्फ से ढकी हुई चोटियां भी लग रही थी। प्रकृति की कैसी मनोहर छटा थी। तो ये प्रकृति के द्वारा रची गई कैसी मनोहर छटा यानी बहुत ही सुंदर नजारा था। आंखों और मन को तरोताजा कर गई। जो प्रकृति का सुंदर नजारा था वह आंखों को बहुत ही अच्छा लग रहा था। बस एक झलक दिखाकर बर्फ के धुंधलके में ओझल हो गई। धुंधलके यानी हल्का अंधेरा, उसमें वो ओझल यानी गायब हो गई।
दिन के बारह बजने वाले थे। सुबह चार बजे से वे लोग लगातार चढ़ाई कर रहे थे। शायद सोलह हजार फीट की ऊंचाई पर होंगे इस वक्त, अमरनाथ से भी ऊपर। पर अमरनाथ की गुफा का दूर दूर तक पता नहीं था। इस पर भी जवाहरलाल की चाल में न ढीलापन था न बदन में सुस्ती थी। इतनी दूर आने के बाद भी जवाहरलाल की चाल में ना तो ढीलापन आया और ना ही उनके शरीर में कोई सुस्ती या आलस आया। हिमालय ने चुनौती जो दी थी, निर्गम पथ पार करने का उत्साह उन्हें आगे खींच रहा था। तो हिमालय की पर्वतमालाएं जो उनको ललकार रही थी, इसलिए निर्गम जो निकास मार्ग था उस रास्ते को पार करने का उत्साह उनको आगे खींच रहा था। साहब लौट चलिए, वापस कैंप में पहुंचते पहुंचते दिन ढल जाएगा, यानी वापस पहुंचते पहुंचते हमें शाम हो जाएगी, एक कुली ने कहा। लेकिन अभी तो अमरनाथ पहुंचे नहीं। जवाहरलाल को लौटने का विचार पसंद नहीं आया, वो वापस लौटना नहीं चाहते थे। वह तो दूर बर्फ के उस मैदान के पार है, किशन बीच में ही बोल पड़ा। चलो चलो, चढ़ाई तो पार कर ली, अब आधे मील का मैदान ही तो बाकी है, कहकर जवाहरलाल ने थके हुए कुलियों को उत्साहित किया, उनका भी हौसला बढ़ाया। सामने सपाट यानी समतल बर्फ का मैदान दिखाई दे रहा था। जैसे प्लेन जमीन होती है वैसे ही बर्फ से ढका हुआ मैदान दिखाई दे रहा था, एकदम समतल। उसके पार दूसरी ओर से नीचे उतरकर गुफा तक पहुंचा जा सकता था। जवाहरलाल फुर्ती से बढ़ते जा रहे थे, फुर्ती यानी बहुत ही शीघ्रता से, तेजी से आगे बढ़ते जा रहे थे। दूर से मैदान जितना सपाट दिख रहा था, मैदान दूर से जितना समतल दिख रहा था, असलियत में उतना ही ऊबड़ खाबड़ था। यानी असलियत में वो उतना ही ऊंचा नीचा था, लेकिन दूर से देखा तो वो एकदम समतल दिखाई दे रहा था। आपने भी बच्चों दूर से समुद्र को देखा हो तो आपको ऐसे दिखाई देगा जैसे बहुत ही प्लेन पानी है, आराम से समतल दिखाई दे रहा है। लेकिन आप समुद्र में उतर कर देखोगे किसी बोट या शिप की सहायता से, तो वहां जाकर आपको समझ आएगा कि वहां तो ऊंची ऊंची लहरें चल रही हैं। होता है ना ऐसा? ताजी बर्फ ने ऊंची नीची चट्टानों को एक पतली चादर से ढककर एक समान कर दिया था। तो बर्फ जो अभी भी गिर रही थी उसने ऊंची नीची चट्टानों को एक पतली चादर के रूप में ढककर एक समान कर दिया था। लेकिन उनके बीच में क्या था? गहरी खाइयां थी।
गड्ढे बर्फ से ढके हुए थे और गजब की फिसलन थी। कभी पैर फिसलता और कभी बर्फ में पैर अंदर धंसता जाता, धंसता जाता, पैर अंदर दबता जाता। बहुत नाप नाप कर कदम रखने पड़ रहे थे। ये तो चढ़ाई से भी मुश्किल था, पर जवाहरलाल को मजा आ रहा था। तभी जवाहरलाल ने देखा सामने एक गहरी खाई मुंह फाड़े निगलने के लिए तैयार थी। तो इसका अर्थ है कि सामने एक बहुत ही गहरी खाई थी। अचानक उनका पैर फिसला, वे लड़खड़ाए। लड़खड़ाने का अर्थ है कि डगमगाकर गिरना, और इससे पहले कि संभल पाए वे खाई में गिर पड़े। साहब गिर गए, किशन चीखा। जवाहर भाई की पुकार वादियों की शांति भंग कर गई। वादियां जो वहां पर पहाड़ों के बीच में घाटियां थी, उनमें एकदम शांति छाई हुई थी ना, तो जैसे ही भाई ने आवाज लगाई जवाहर, तो वहां की वादियों की शांति भंग हो गई। वे खाई की ओर तेजी से बढ़े। रस्सी से बंधे जवाहरलाल हवा में लटक रहे थे, क्योंकि उन सब लोगों ने एक दूसरे को रस्सी के सहारे बांध रखा था ना। उफ, कैसा झटका लगा। दोनों तरफ चट्टाने ही चट्टाने, नीचे गहरी खाई। जवाहरलाल कसकर रस्सी पकड़े थे, वही उनका एकमात्र सहारा थी। एकमात्र यानी केवल एक वो ही सहारा थी। कौन? रस्सी। जवाहर, ऊपर से भाई की पुकार सुनाई दी। मुंह ऊपर उठाया तो भाई और किशन के धुंधले चेहरे खाई में झांकते हुए दिखाई दिए। जब जवाहर ने खाई में से ऊपर की तरफ देखा तो उनके चेहरे धुंधले से उनको दिखाई दिए, जो खाई की तरफ झांक रहे थे। हम खींच रहे हैं, रस्सी कस के पकड़े रहना, भाई ने हिदायत दी। हिदायत का अर्थ है कि आदेश देना या रास्ता दिखाना, बताया उनको। जवाहरलाल जानते थे कि फिसलन के कारण यूं ऊपर खींच लेना आसान नहीं होगा। भाई, मैं चट्टान पर पैर जमा लूं, वह चिल्लाए। खाई की दीवारों से उनकी आवाज टकराकर दूर दूर तक गूंज गई। हल्की सी पेंग बढ़ा। पेंग क्या होती है? झूला झूलते समय उसका इधर उधर जाना। वैसे ही रस्सी के सहारे लटकते हुए जवाहरलाल नेहरू जी ने एक हल्की सी पेंग को बढ़ाकर जवाहरलाल ने खाई की दीवार से उभरी चट्टान को मजबूती से पकड़ लिया और पथरीले धरातल पर पैर जमा लिए। पैरों तले धरती के एहसास से जवाहरलाल की हिम्मत बढ़ गई। उनको यह एहसास हुआ कि उन्होंने जैसे ही पथरीले धरातल पर पैर रखा तो उनकी थोड़ी हिम्मत बन गई कि उनके नीचे जमीन है। घबराना मत जवाहर, भाई की आवाज सुनाई दी।
मैं बिल्कुल ठीक हूं, कहकर जवाहरलाल मजबूती से रस्सी पकड़ एक एक कदम ऊपर की ओर बढ़ने लगे। कभी पैर फिसलता, कभी कोई हल्का फुल्का पत्थर पैरों के नीचे से सरक जाता तो वह मन ही मन कांप जाते। मन ही मन कांप जाने का अर्थ है अंदर ही चुपचाप डर जाना। तो उनके मन में डर भी था लेकिन बाहर हिम्मत दिखा रहे थे और मजबूती से रस्सी पकड़ लेते। रस्सी से हथेलियां भी जैसे कटने लगी थी, पर जवाहरलाल ने उस तरफ ध्यान नहीं दिया। कुली और किशन उन्हें खींचकर बार बार ऊपर चढ़ने में मदद कर रहे थे। धीरे धीरे सरक कर किसी तरह जवाहरलाल ऊपर पहुंचे। मुड़कर ऊपर से नीचे देखा कि खाई इतनी गहरी थी कि कोई गिर जाए तो उसका पता भी ना चले। तो जवाहरलाल नेहरू जी जब बाहर निकल आए तब उन्होंने ऊपर से नीचे देखा कि खाई तो बहुत ही गहरी थी, अगर उसमें गिर जाते तो पता भी नहीं चलता कि कहाँ चले गए। शुक्र है भगवान का, भाई ने गहरी सांस ली। साहब चोट तो नहीं आई? एक कुली ने पूछा। गर्दन हिला, कपड़े झाड़ जवाहरलाल फिर चलने को तैयार हो गए। इस हादसे से हल्का सा झटका जरूर लगा, फिर भी जोश ठंडा नहीं हुआ। वह अब भी आगे जाना चाहते थे। आगे चलकर इस तरह की गहरी और चौड़ी खाइयों की तादाद बहुत थी। तादाद यानी उनकी बहुत ज्यादा संख्या में वो थी। खाइयां पार करने का उचित सामान भी तो नहीं था। निराश होकर जवाहरलाल को अमरनाथ तक का सफर अधूरा छोड़कर वापस लौटना पड़ा। अमरनाथ पहुंचने का सपना तो पूरा ना हो सका, पर हिमालय की ऊंचाइयां सदा जवाहरलाल को आकर्षित करती रही। तो इस पहाड़ी यात्रा का वर्णन किया सुरेखा पंडीकर ने। तो बच्चों कैसी लगी ये पहाड़ी यात्रा, थी ना मजेदार? एक वर्णन ऐसा भी। पाठ में तुमने जवाहरलाल नेहरू की पहाड़ी यात्रा के बारे में पढ़ा। नीचे एक और पहाड़ी इलाके का वर्णन दिया गया है जो प्रसिद्ध कहानीकार निर्मल वर्मा की किताब चीड़ों पर चांदनी से लिया गया है। इसे पढ़ो और नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर दो। क्या ये शिमला है, हमारा अपना शहर, या हम भूल से कहीं और चले आए हैं? हम नहीं जानते थे कि पिछली रात जब हम बेखबर सो रहे थे, बर्फ चुपचाप गिर रही थी। खिड़की के सामने पुराना चिर परिचित देवदार का वृक्ष था।
जिसकी नंगी शाखों पर रुई के मोटे मोटे गालों सी बर्फ चिपक गई थी। लगता था जैसे वह सांता क्लॉज हो। एक रात में ही जिसके बाल सन से सफेद हो गए हैं। कुछ देर बाद धूप निकल आती है। नीले चमचमाते आकाश के नीचे बर्फ से ढकी पहाड़ियां धूप सेकने के लिए अपना चेहरा बादलों के बाहर निकाल लेती हैं। ऊपर दिए गए पहाड़ के वर्णन और पाठ में दिए गए वर्णन में क्या अंतर है? तो बच्चों ये बात आपको बतानी है कि अभी जो हमने पहाड़ का जो वर्णन किया उसमें और पाठ में जो वर्णन किया था पहाड़ों का, उन दोनों में क्या अंतर है। कई बार निर्जीव चीजों के लिए मनुष्यों से जुड़ी क्रियाओं, विशेषण आदि का इस्तेमाल होता है। जैसे पाठ में आए दो उदाहरण जो हमने अभी पाठ पढ़ा था उसमें आए थे ना, उदास फीके बर्फ से ढके चट्टानी पहाड़ या सामने एक गहरी खाई मुंह फाड़े निगलने के लिए तैयार थी। ऊपर लिखे शिमला के वर्णन में ऐसे उदाहरण ढूंढो। अभी जो शिमला के पहाड़ों का वर्णन किया उसमें ढूंढो ऐसे ही किस तरह का वर्णन है। जैसे नंगी शाखों पर रुई के मोटे मोटे गालों सी बर्फ चिपक गई, ऐसे ही जिसके बाल सन से सफेद हो गए, ऐसे ही। और आपको मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। अब इस पाठ के अभ्यास प्रश्नों को इसके भाग दो में करेंगे। अगर हमारे वीडियो बन ही रहे हैं आपके फेवरेट, तो फिर क्यों ना करें इनको लाइक, सब्सक्राइब और रिकमेंड। हमें और बेहतर बनाने के लिए आप कर सकते हैं कमेंट। धन्यवाद।